छह मई से kedarnath की यात्रा शुरू हो रही है और इस बार भी इस यात्रा को लेकर रोमांच बना हुआ है। लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर यह है कि छह मई से शुरू हो रही केदारनाथ यात्रा की मॉनीटरिंग इस बार सीधे प्रधानमंत्री कार्यालय से होगी। जी हां, खुद प्रधानमंत्री अपने कार्यालय से यात्रा का लाइव प्रसारण देखेंगे और पैनी नजर बनाए रखेंगे। मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव और जिलाधिकारी भी अपने कार्यालय से यात्रा व्यवस्थाओं को आंखों देखा हाल जानकर व्यवस्थित कर पाएंगे। kedarnath से रुद्रप्रयाग और देहरादून से पीएमओ को इंटीग्रेटेड नेटवर्क से लिंक किया जाएगा। वैसे ये पहला मौका है जब प्रधानमंत्री कार्यालय से केदारनाथ यात्रा को लाइव देखा जाएगा। इस बार बाबा केदार की यात्रा को स्वयं पीएम मोदी अपने कार्यालय से देखेंगे। यात्रा के लाइव प्रसारण और मॉनिटरिंग के लिए स्वान और एन आई सी ने kedarnath से सोनप्रयाग के बीच दस हाई फ्रीक्वेंसी I P cameras लगाए हैं। इन कैमराज के जरिए पूरे kedarnath सहित सत्रह किलोमीटर पैदल के रास्ते पर भी हर हिस्से पर नजर रहेगी। सोनप्रयाग से रुद्रप्रयाग जिलाधिकारी कार्यालय को भी रेडियो फ्रीक्वेंसी से लिंक किया जाएगा ताकि वो भी इस कनेक्शन में जुड़े रहें। डी एम कार्यालय और यात्रा कंट्रोल रूम में लगी एल ई डी के माध्यम से केदारनाथ यात्रा पर पूरी पैनी नजर रखी जाएगी। वहीं जिला कार्यालय रुद्रप्रयाग से सचिवालय को इंटीग्रेटेड नेटवर्क और पीएमओ कार्यालय से सीधे लिंक करके लाइव यात्रा देखी जा सकेगी। यात्रा मार्ग पर भी व्यवस्थाओं को लेकर अधिकारियों के साथ साथ वीडियो और ऑडियो कॉलिंग से संवाद होता रहेगा। इससे पहले पीएम मोदी भी ड्रोन कैमरे से जायजा ले चुके हैं और kedarnath पुनर्निर्माण के तहत हो रहे कार्यों का प्रधानमंत्री ने ड्रोन के जरिए ही लाइव निरीक्षण किया था। वर्ष दो हज़ार अठारह और उन्नीस में मोदी ने ड्रोन कैमरे के जरिए शंकराचार्य समाधि स्थल, सरस्वती नदी पर निर्मित आस्था पथ और मंदिर परिसर के विस्तार कार्यों को ड्रोन कैमरे से ही देखा था और इसका बाकायदा निरीक्षण किया था। इस दौरान उन्होंने उत्तराखंड के तत्कालीन मुख्य सचिव उत्पल कुमार से भी बातचीत की थी और वहां चल रहे काम की जानकारी भी ली थी। यहां काम कर रहे सीनियर इंजीनियर ने कहा कि केदारनाथ यात्रा को पीएमओ कार्यालय से भी लाइव देखा जा सकेगा और इसके लिए सभी जरूरी तैयारियां पूरी कर दी गई हैं। I P camera चिन्हित स्थानों पर स्थापित कर दिए गए हैं। इसके साथ ही सोनप्रयाग से रुद्रप्रयाग, देहरादून और पीएमओ कार्यालय को भी लिंक करने की प्रक्रिया चल रही है। इस तरह से ये पहला मौका होगा जब खुद पीएम मोदी केदारनाथ यात्रा की मॉनिटरिंग करेंगे। वैसे पहला मौका इस लिहाज से भी है कि सीधे प्रधानमंत्री कार्यालय यानी पीएमओ से इस यात्रा को जोड़ा गया है। Video desk, Amar Ujala dot com.
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।